आज के वीडियो में hepatitis kya hai और यह कितने प्रकार का होता है, इन प्रकारों का पूरा डिटेल समझाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हेपेटाइटिस एक लीवर की बीमारी है जो वायरस से होती है, प्रमुख रूप से वायरस से होती है। चलिए जानते हैं हेपेटाइटिस कितने प्रकार का होता है, यानी टाइप्स ऑफ हेपेटाइटिस। तो हेपेटाइटिस बीमारी में पांच तरह के वायरस होते हैं, पांच तरह के। और हेपेटाइटिस के ये पांच वायरस लीवर के दुश्मन होते हैं और पांचों वायरस के आधार पर हेपेटाइटिस पांच प्रकार का होता है। पांच वायरस हैं तो पांचों वायरस के आधार पर हेपेटाइटिस पांच प्रकार का होता है। पहला है हेपेटाइटिस ए, दूसरा hepatitis B, तीसरा hepatitis सी, चौथा Hepatitis D और हेपेटाइटिस ई। इनमें से सबसे खतरनाक hepatitis B और सी होता है। चलिए इन सबको एक एक करके समझा देते हैं। तो पहला है Hepatitis A. Hepatitis A एक लीवर का रोग है, लीवर का रोग जो हेपेटाइटिस ए वायरस के कारण होता है। किस वायरस से? हेपेटाइटिस ए वायरस के कारण होता है। यह संक्रमित भोजन या जल से फैलता है। संक्रमित भोजन है, संक्रमित जल है तो उससे फैलता है। मतलब यदि हम संक्रमित व्यक्ति के भोजन या पानी के संपर्क में आते हैं, जल के संपर्क में आते हैं तो यह बीमारी हो जाती है। यह हेपेटाइटिस का सबसे कम प्रभावी प्रकार है, कम प्रभावी होता है। इस रोग को आराम व पौष्टिक आहार के द्वारा ठीक किया जा सकता है। टीकाकरण द्वारा इस वायरस के संक्रमण से बचा भी जा सकता है। फिर दूसरा है hepatitis B. यह hepatitis B वायरस के कारण होता है। जो hepatitis B है ये hepatitis B वायरस यानी एच बी वी वायरस के कारण होता है। यह दीर्घकालिक रोग है, क्रोनिक डिसीज है और संक्रमित इंजेक्शन की सुई के द्वारा, असुरक्षित लैंगिक संबंध के द्वारा या फिर संक्रमित रुधिर आधान के द्वारा फैलता है। कैसे फैलता है? संक्रमित इंजेक्शन की सुई है, अगर उसको किसी दूसरे व्यक्ति पर लगा दिया गया, स्वस्थ व्यक्ति पर लगा दिया गया तो उसको हो जाएगा। असुरक्षित लैंगिक संबंध अगर आप बना रहे हैं, किसी को पहले से है और उसके साथ आपने असुरक्षित लैंगिक संबंध बनाया तो आपको हो जाएगा। यानी hepatitis B वायरस जो होता है ये संक्रमित व्यक्ति के रक्त और वीर्य में पाया जाता है। अब वो असुरक्षित यौन संबंध बनाएगा तो वीर्य का संपर्क आपसे हो जाएगा, इस तरह से आपको हो जाएगा। और फिर कहा गया है कि संक्रमित रुधिर आधान के द्वारा यानी इन्फेक्टेड ब्लड ट्रांसफ्यूजन के द्वारा भी ये फैलता है, जो लीवर में क्रोनिक समस्याओं का कारण बनता है। Hepatitis B संक्रमित मां से बच्चे में प्रवेश कर सकता है। अगर मां संक्रमित है तो उसके बच्चे को भी हो जाएगा। यूरिन और रक्त के जरिए भी फैलता है। अगर इसके लक्षणों की बात करें यानी hepatitis B के लक्षण कौन-कौन से होते हैं, तो इसके लक्षण लगभग एक से चार महीने बाद दिखाई देते हैं, एक से चार महीने बाद, जिसमें पेट में दर्द है, यूरिन का रंग बदलता है यानी मूत्र का रंग गहरा हो जाता है, बुखार आता है, जोड़ों में दर्द होता है, भूख नहीं लगती है और उल्टी, कमजोरी महसूस होती है, थकान लगती है। ये सब हेपेटाइटिस बी के लक्षण होते हैं। और हेपेटाइटिस बी हुआ है या कैसे पता करें, हेपेटाइटिस बी हुआ है या नहीं, इसको कैसे पता करें, तो ब्लड टेस्ट से इसकी पहचान की जा सकती है। आप ब्लड का टेस्ट करवा लीजिए, इसके अलावा लीवर फंक्शन टेस्ट करवा लीजिए, एंटीजन एंटीबॉडीज टेस्ट करवा लीजिए, अल्ट्रासाउंड के माध्यम से भी हेपेटाइटिस के सभी प्रकारों की जांच की जा सकती है ताकि पता चल सके कि कौन सा वायरस है और कितना एक्टिव है। टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद डॉक्टर की सलाह पर तुरंत इलाज शुरू कर देना चाहिए। अगर हेपेटाइटिस बी से बचाव की बात करें कि इससे कैसे बचा जाए, तो हेपेटाइटिस बी की रोकथाम के लिए वैक्सीन है, वैक्सीन लगवाई जाए बच्चों को। साथ ही इलाज के लिए चिकित्सक एंटीवायरल दवाएं देते हैं, तो एंटीवायरल दवाओं का प्रयोग किया जाए। हेपेटाइटिस बी से संक्रमित रोगी की स्थिति गंभीर होने पर लीवर ट्रांसप्लांट भी कराया जा सकता है। अगर स्थिति गंभीर है, बहुत ज़्यादा फैल गया है, तो लीवर का ट्रांसप्लांट भी करवा सकते हैं। एंटीवायरल औषधियों के द्वारा इस रोग का निदान भी किया जा सकता है। बच्चों को जन्म के बाद ही इस वायरस का टीका लगवा देना चाहिए ताकि इसके प्रति प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो जाए। फिर जानते हैं हेपेटाइटिस सी के बारे में। तो हेपेटाइटिस ए और बी की तुलना में हेपेटाइटिस सी अधिक घातक है। ये संक्रमित व्यक्ति के रक्त के जरिए फैलता है, ब्लड के जरिए फैलता है। हेपेटाइटिस सी भी क्रॉनिक समस्या है जो आमतौर पर कई सालों तक एक मूक संक्रमण की तरह बना रहता है, यानी छिपा हुआ संक्रमण रहता है, आप जान नहीं पाते हैं। हेपेटाइटिस सी के कारण कुछ रोगियों को लीवर कैंसर तक हो सकता है। टैटू गुदवाने, दूषित रक्त, इन्फेक्टेड नीडल्स इसके इस्तेमाल से और दूसरों की सेविंग किट के उपयोग से हेपेटाइटिस सी का जोखिम बढ़ जाता है। अगर इसके लक्षणों की बात करें, यानी हेपेटाइटिस सी के सिम्टम्स कौन-कौन से होते हैं, तो हेपेटाइटिस सी को साइलेंट किलर भी कहा जाता है, साइलेंट किलर भी कह सकते हैं आप। जब तक लीवर को गंभीर नुकसान नहीं पहुंचा देता तब तक हेपेटाइटिस सी के लक्षण नहीं नजर आते हैं। हालांकि हेपेटाइटिस सी के रोगियों को बहुत थकान आती है, भूख नहीं लगती है, पीलिया की शिकायत हो जाती है, गहरे रंग की पेशाब और त्वचा में खुजली की समस्याएं हो सकती हैं। ये हेपेटाइटिस सी के लक्षण होते हैं। अगर हेपेटाइटिस सी से बचाव की बात करें तो हेपेटाइटिस सी के लिए अभी तक कोई वैक्सीन नहीं है, लेकिन चिकित्सा क्षेत्र में हुए नए शोध और प्रयोगों के कारण हेपेटाइटिस सी के इलाज के लिए एंटीवायरल दवाएं उपलब्ध हैं। हेपेटाइटिस सी की ऐसी कई दवाइयां हैं जो मरीज के शरीर से 90 से 100 फीसदी तक वायरस को दूर कर सकती हैं। हालांकि इसके लिए सही समय पर सही इलाज जरूरी होता है। हेपेटाइटिस सी की स्थिति गंभीर होने पर लीवर ट्रांसप्लांट की आवश्यकता हो सकती है। चलिए हेपेटाइटिस डी को समझा देते हैं। तो हेपेटाइटिस डी सबसे अधिक भयंकर यकृत रोग है। यह हेपेटाइटिस डी वायरस के संक्रमण से होता है। हेपेटाइटिस डी केवल उन लोगों को होता है जो हेपेटाइटिस बी वायरस से संक्रमित हैं और संक्रमण रक्त के संपर्क में आने से फैलता है। नस के रास्ते से नशीली दवाएं लेने और पुरुषों के साथ यौन संबंध बनाने वाले पुरुषों में इसका ज़्यादा खतरा होता है। इंटरफेरॉन द्वारा इसका उपचार किया जाता है। इंटरफेरॉन क्या है, इस पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग चाहें तो जाकर के देख सकते हैं। इसके लक्षणों में थकान, उल्टी, हल्का बुखार, दस्त, गहरे रंग का मूत्र आदि होता है। चलिए हेपेटाइटिस ई को समझा देते हैं। तो हेपेटाइटिस ई संदूषित जल के द्वारा फैलता है और हेपेटाइटिस ई वायरस के द्वारा होता है। हेपेटाइटिस ई के मामले अन्य हेपेटाइटिस वायरस की तुलना में कम होते हैं, लेकिन ये एच ई वी भी लीवर के लिए काफ़ी नुकसानदायक होता है। संक्रमित व्यक्ति के मल से फैलता है या दूषित खान पान के कारण हेपेटाइटिस ई हो सकता है। हेपेटाइटिस ई की स्थिति गंभीर होने पर लीवर फेलियर की समस्या हो जाती है, लीवर फेल हो जाता है, काम करना बंद कर देता है। अगर इसके लक्षणों की बात करें तो हेपेटाइटिस ई के लक्षणों में हेपेटाइटिस ई वायरस से संक्रमित रोगी को पीलिया हो जाती है, जोड़ों में दर्द होता है, पेट में दर्द होता है, भूख नहीं लगती है, जी मिचलाता है और उल्टी जैसे लक्षण महसूस हो सकते हैं। अगर इसके बचाव की बात करें तो हेपेटाइटिस ई से बचने के लिए टीका लगवा सकते हैं आप। चिकित्सक हेपेटाइटिस ई से बचाव के लिए स्वच्छता का विशेष ध्यान रखने की सलाह देते हैं। यानी आप स्वच्छता रखें, इसकी विशेष सावधानी रख देना होता है। बरसात में गंदे पानी के कारण हेपेटाइटिस ई का खतरा सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि बरसात के दिनों में गंदा पानी अधिक होता है, जिसके कारण हेपेटाइटिस ई का खतरा अधिक हो जाता है। इसीलिए स्वच्छ पानी पीने की सलाह दी जाती है। गंदा पानी ना पिएं, संक्रमित पानी ना पिएं, स्वच्छ पानी ही पिएं। इसका कोई विशेष उपचार नहीं होता है। रोगी को पूर्ण विश्राम करना चाहिए, पूरी तरह से आराम करना चाहिए और अधिक जल व रसों का सेवन करना चाहिए। यानी अधिक जल और रसों के सेवन की सलाह भी डॉक्टर देते हैं। तो आशा है आप सभी लोगों को hepatitis E, hepatitis D, hepatitis C, hepatitis B और हेपेटाइटिस ए अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।